हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ मैं रश्मि सिन्हा अपने चैनल Study with Rashmi पे। आज हम लोग देखने वाले हैं मई मंथ का पूरा current affairs. देखिए यहाँ पे मई मंथ को पूरी तरह से कवर किया गया है, जैसे people in news, फिर National news, International news, उसके अलावा हम लोग जानेंगे स्पोर्ट्स न्यूज़। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं May current affairs का। People in news में आज देखेंगे हम लोग न्यू किंग ऑफ ब्रिटेन। जी हाँ, किंग चार्ल्स थ्री को बना दिया गया है न्यू किंग ऑफ ब्रिटेन, जो कि 70 साल के हैं और वहाँ के मोनार्क सिस्टम को कंटिन्यू करेंगे। इसी के रिगार्डिंग एक सेरेमनी ऑर्गेनाइज की गई वेस्टमिनिस्टर एबे में मई 6 2023 को। तो ध्यान रखें, किंग चार्ल्स थ्री बन गए हैं नए किंग ब्रिटेन के। New president of World Bank, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज, अजय बांगा को सेलेक्ट किया गया है new president of World Bank, जो कि 5 साल के लिए अपॉइंट होंगे। ये इससे पहले जनरल एटलांटिक में वाइस चेयरमैन थे। न्यू प्रेसिडेंट ऑफ पैराग्वे, देखिए जो भी पर्सन न्यूज में है, क्यों न्यूज में है ये जान लेते हैं। तो सैंटियागो पेना न्यूज में है क्योंकि ये बन गए हैं प्रेसिडेंट ऑफ पैराग्वे। पैराग्वे एक कंट्री है जो कि, अ, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में आता है। सैंटियागो पेना एक बैंकर थे, इन्होंने आईएमएफ में भी एज ए इकोनॉमिस्ट काम किया है, तो इनका अपॉइंटमेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये बन गए हैं नए प्रेसिडेंट पैराग्वे के। एआई गॉडफादर किसे कहते हैं? जियोफ्रे हिंटन। जी हाँ, जियोफ्रे हिंटन को कहा जाता है एआई के गॉडफादर और इन्होंने रिजाइन दे दिया है गूगल से, इसीलिए ये चर्चा में है। इन्होंने साफ-साफ लफ्जों में कहा ये जो एआई है वो आगे के जनरेशन के लिए डेंजरस है और इसीलिए ये अपना काम छोड़ रहे हैं। तो एआई गॉडफादर जियोफ्रे हिंटन ने रिजाइन किया है Google. New CEO of Twitter is Linda Yaccarino. Elon Musk जो कि ऑनर है ट्विटर के, उन्होंने अभी हाल में अनाउंस किया कि नए सीईओ बनेंगी ट्विटर की लिंडा यैकारिनो। लिंडा यैकारिनो ने ग्रेजुएशन किया है पेनिसिल्वेनिया स्टेट यूनिवर्सिटी से और अभी ये काम कर रही हैं और अभी हाल में ट्विटर की सीईओ बन गई हैं। तो नाम इंपॉर्टेंट है Linda Yaccarino. New director of CBI, जी हाँ, सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन के नए डायरेक्टर अपॉइंट होते हैं कर्नाटका के डीजीपी प्रवीण सूद। तो सवाल आ सकता है कौन है नए डायरेक्टर सीबीआई के, तो वो है प्रवीण सूद। अगर हम मनोज सोनी की बात करते हैं तो वो चेयरमैन बनते हैं UPSC के, ये वाइस चांसलर हैं दो यूनिवर्सिटी के, ठीक है, गुजरात में दो यूनिवर्सिटी थी उसके ये वाइस चांसलर थे और अभी हाल में 16 मई को इनको UPSC का चेयरमैन अपॉइंट किया गया है।
अगर हम chief justice of high court की बात करते हैं तो देखिए बॉम्बे हाई कोर्ट के जज जो है जस्टिस रमा दक्षिणानंद धनुका को चीफ जस्टिस बनाया गया है बॉम्बे के। वहीं अगर हम मद्रास हाई कोर्ट की बात कर लेते हैं तो जस्टिस संजय विजय कुमार बनाया गया है। हिमाचल प्रदेश के जस्टिस ममिदाना सत्या, केरला के जस्टिस सरासा वेंकट नारायणा भाटी, राजस्थान के जस्टिस ऑगस्टिन जॉर्ज और कलकत्ता के जस्टिस टीवी शिवागानाम। तो ध्यान रखें chief justice of high court कौन है, किसे बनाया गया है, ये आपको याद रखना है। यूनियन कैबिनेट रिसफलिंग, जी हाँ, यूनियन कैबिनेट में बदलाव की गई है, जैसे कि ministry of law and justice appoint किया गया है अर्जुन राम मेघवाल को, वही ministry of earth science Kiren Rijiju को। कौन है किरण रिजिजू, याद कीजिए अभी कौन से मिनिस्टर थे ये, अभी इनको अपॉइंट किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के। Ministry of health and family welfare appoint किया गया है एसपी सिंह बाघेल को। तो ध्यान रखें क्योंकि रिसफल जब होता है तो एग्जाम में क्वेश्चन भी आ जाता है कौन से मिनिस्टर, तो हम लोगों को पुराने मिनिस्टर याद रहते हैं, ठीक है, तो मिनिस्टर का नाम इंपॉर्टेंट है। Ministry of law and justice Arjun Arjun Ram Meghwal, ministry of earth science Kiren Rijiju, ministry of health and family welfare SP Singh Baghel. अगर हम National News की बात करते हैं तो सित्वे पोर्ट जो म्यांमार में है वो है क्या है, तो वो है इम्पोर्टेंट पोर्ट जो कि काफी ज्यादा न्यूज में रहा। Kaladan multi modal transit transport project के अंतर्गत ये बनाया गया है। इसका एम है ट्रेड और कॉमर्स को आगे बढ़ाना और ये जो सितवे पोर्ट है वो म्यांमार में बनाया जा रहा है। इंडिया इसके लिए ग्रांट दिया है और इंडिया और म्यांमार के संबंध को और अच्छा करने के लिए ये स्टेप लिया गया है। सितवे पोर्ट कहाँ है, आएगा क्वेश्चन, म्यांमार में है और ये कनेक्ट करेगा मिजोरम को म्यांमार से। New lithium discovery in Rajasthan. देखिए लिथियम डिस्कवरी काफी मायने रखती है और जनवरी फरवरी महीने में आपने सुना होगा इंडिया में पहली बार बहुत ही ह्यूज अमाउंट पे लिथियम लिथियम जो बैटरी है वो मिला कहाँ, जम्मू एंड कश्मीर में, और अब ये लिथियम डिस्कवरी हुआ है राजस्थान में। अगर हम लिथियम आयन बैटरी की बात करते हैं तो इसका यूज किया जाता है गैजेट के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए। मणिपुर वॉयलेंस, पूरे महीने छाया रहा मणिपुर वॉयलेंस, क्योंकि मणिपुर में बहुत ही खराब वॉयलेंस हुआ है। इनफैक्ट अभी भी हो रहा है, वहाँ लोग मरे जा रहे हैं। ये वॉयलेंस क्यों हुआ है ये जानना जरूरी है। तो देखिए ये वॉयलेंस हुआ है मेती कम्युनिटी को एसटी का दर्जा मिलने पे। ऐसा क्यों? देखिए एसटी का दर्जा मिलने से क्या होता है, उस कम्युनिटी का फायदा होता है क्योंकि उनको रिजर्वेशन मिलता है। स्टेट गवर्नमेंट के जितने भी पोस्ट होंगे उसमें रिजर्वेशन मिलेगा। अब मेती कमेटी के मिलने से दूसरी कमेटी क्यों नाराज है? तो दूसरी कमेटी की बात की जाए तो इसमें आएंगे कुकी, नागा ट्राइब। और क्यों नाराज है? क्योंकि मेथी कमेटी जो है उनको रिजर्वेशन दिया गया है, एसटी का दर्जा दिया गया है। और ये जो मेथी कमेटी है ये ज़्यादातर हिंदू है, ठीक है, उसके अलावा मुस्लिम है। अगर हम नागा और कुकी ट्राइब की बात करें तो वो ज़्यादातर क्रिश्चियन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखिए मणिपुर वायलेंस का मुख्य कारण है मेती कमेटी को एसटी, एसटी का दर्जा मिलना। और मेती कमेटी जो कि संख्या में काफी कम है मणिपुर में, केवल ये इम्फाल वैली के पा, पास रहते हैं और इनको ये दर्जा दिया गया है। कौन दिया है ये एसटी कैटेगरी का प्रोविजन? तो स्टेट गवर्नमेंट दी है, क्योंकि दो लिस्ट होती है। कभी-कभी क्या होता है ना, किसी कास्ट को स्टेट गवर्नमेंट मानती है कि ओबीसी कैटेगरी में, लेकिन हो सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा ना माने, ठीक है। आपने देखा होगा, आपने अप्लाई किया होगा तो आपको पता होगा। तुंगनाथ टेम्पल ने डिक्लेयर किया है नेशनल मॉन्यूमेंट। जी हाँ, जैसे कि लाल किला होता है, जैसे कि ताजमहल होता है, वैसे ही अब तुंगनाथ टेम्पल जो कि कहाँ है, ये उत्तराखंड में है और रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में है। तुंगनाथ टेम्पल को नेशनल मॉन्यूमेंट का दर्जा दिया गया है। ये एक शिव टेम्पल है। 1500 years old rock painting, जी हाँ, 1500 पुराना rock painting with several man made water bodies पाया गया है बांधवगढ़ नेशनल पार्क में। बांधवगढ़ नेशनल पार्क कहाँ है? ये मध्य प्रदेश में है और यहाँ पे 1500 पुराना एक बड़ा सा रॉक पेंटिंग मिला, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी डिस्कवरी है और इनफैक्ट इसके पास बहुत सारे वाटर बॉडी भी डिस्कवर किए गए। Withdrawal of rupees two thousand note. देखिए कहीं भी डाउट हो, ऐसा नहीं है कि कम्युनिकेशन एक तरफ होना चाहिए, कम्युनिकेशन दोनों तरफ होना चाहिए। और कहीं भी डाउट हो, कोई भी शिकायत हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं, ठीक है। अभी हाल में दो हज़ार रुपये के नोट को विड्रॉ कर लिया गया, ये न्यूज़ तो आपको मिली ही होगी। ये कब किया गया ये भी सवाल आ सकता है, तो मई 19, 2023 को किया गया। क्यों किया गया ये इंपॉर्टेंट है, क्यों इसको हटाया गया? तो देखिए ये जो टू थाउजेंड रुपीज़ का नोट है उसको एज ए लीगल टेंडर माना जा रहा है और सरकार ने इसको इसलिए हटाया है क्योंकि वो अब नहीं चाहते कि दो हज़ार रुपये का नोट मार्केट में फ्लो करे, ठीक है। काफ़ी हेवी अमाउंट है और इस टाइम निकाला गया था जब डीमोनेटाइज किया गया था, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताएं कब डीमोनेटाइजेशन हुआ था। देखिए आरबीआई ने इनिशिएट किया है विड्रॉल प्रोसेस, जिसमें टू थाउजेंड रुपीज़ का बैंक नोट जो है वो निकाल लिया गया है और दो हज़ार रुपये का बैंक नोट जो है वो लीगल टेंडर है, यानी अगर आप किसी को देते हो दो हज़ार रुपये का नोट तो वो लेने से मना नहीं कर सकता, उसे लेना ही होगा।
ठीक है। और दो हज़ार रुपये का नोट आप बैंक में आराम से जाकर डिपॉजिट कर सकते हैं और डेट दे दिया गया है तीस सितंबर तक, ठीक है। स्टार्टिंग में इसका कुछ फिक्स कर दिया गया था अगर बीस हजार तक कर सकते हैं, लेकिन अभी आप कर सकते हैं जितना भी आपके पास दो हजार रुपये का नोट है। Supreme court judgement for Delhi. देखिए दिल्ली गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में हमेशा टसल होता है और इसी बात से टसल होता है कि कौन ज्यादा पावरफुल है। होता है ना, बड़े भाई और छोटे भाई में से टसल होता है ना, कौन ज्यादा पावरफुल है, बिल्कुल वैसे ही होता है दिल्ली गवर्नमेंट में। दिल्ली गवर्नमेंट का कहना है कि मेरे कुछ डिफाइन नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी यही कहना है कि दिल्ली तो राजधानी है। तो देखिए इसलिए टसल होता है और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया है और समझा दिया है कि दिल्ली सरकार के जो मैटर है उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट इंटरफेयर बस तीन ही एरिया में कर सकता है। पहला है लैंड, दूसरा है पुलिस और तीसरा है पब्लिक ऑर्डर। लैंड, पुलिस और पब्लिक ऑर्डर के अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट किसी भी मुद्दे पे, स्टेट लिस्ट के जो मुद्दे होते हैं उस पे इंटरफेयर नहीं कर सकता। साफ-साफ लफ्जों में कह दिया गया है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है बहुत इंपॉर्टेंट है दिल्ली के लिए, क्योंकि दिल्ली और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में टसल होते रहता है। अगर हम दिल्ली का बात करते हैं तो दिल्ली को स्पेशल प्रोविजन डाला गया है आर्टिकल 239 ए के अंतर्गत। फाइनल कालावारी क्लास सबमरीन। देखिए कालावारी सबमरीन इंडिया में आने वाला था पी सेवेंटी फाइव प्रोजेक्ट के अंतर्गत, जो कि साइन हुआ था 2005 में, जिसका एम था कि मैन्युफैक्चर करना है सिक्स सबमरीन इंडिया। अगर हम सबमरीन की बात करते हैं तो जान लेते हैं इसके अंतर्गत छह सबमरीन आने वाला है इंडिया में। जो पहला है वो है कालावारी, दूसरा है खंडेरी, तीसरा है करांज, चौथा है वेला, पांचवा है वगीर और छठा है वक्सीर। अभी हाल में वक्सीर को कमीशन कर दिया गया है, इसलिए ये न्यूज इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। P seventy five project sign हुआ था 2005 में, जिसके अंतर्गत छह मैन्युफैक्चर छह सबमरीन मैन्युफैक्चर करने वाला था, ठीक है। फ्रांस और इंडिया के बीच में ये बहुत ही बड़ी डील मानी जाती है। तो आपको याद रखना है, सब मिल गया अब हमें, ठीक है। सिक्स का सिक्स आ गया है। पहला कालावारी आया था 2017 में, खंडेरी आया था 2019 में, करांज आया था 2021 में, वेला आया था 2021 में और वगीर आया था 2023 में। न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग, जी हाँ, नया पार्लियामेंट बन गया है और ये रिप्लेस करेगा ओल्ड पार्लियामेंट को, जो कि बनाया गया था 1927 में। और इसके डिजाइनर कौन थे, तो वो थे बीमल पटेल। अगर हम टोटल एरिया की बात करते हैं तो 64,500 स्क्वायर किलोमीटर इसका टोटल एरिया है। और सीटिंग कैपेसिटी की बात करते हैं तो 1224 एमपी आराम से यहाँ बैठ सकते हैं, ठीक है। 1224 कम नहीं है, देख लीजिए ना। लोकसभा में बैठेंगे 888, वही राज्यसभा में 384।
तो अगर हम टोटल करेंगे तो हो जाएंगे 1224। ये जो पूरा बनाया गया है बिल्डिंग, वो बनाया गया है टाटा के द्वारा, ठीक है। तो Tata project comprises of central mall. The construction of the new building is designed by architect Bimal Patel, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। सेंगोल क्या है? ये सिल्वर और गोल्ड से बना हुआ है। ये पांच फीट लंबा स्केप्टर है जो कि लॉर्ड माउंटबेटन ने जवाहरलाल नेहरू को दिया था 1947 में। इसे माना जाता है पावर ट्रांसफर का एक टूल, एक एविडेंस, और अभी हाल में नरेंद्र मोदी जी इसे पार्लियामेंट में रखे हैं, तो इसीलिए काफी न्यूज में है। सही है गलत है इस बात पे आप चर्चा करें। देखिए ये क्या है, तो ये सिंबल है गवर्नेंस इन तमिल किंगडम, ठीक है। रुपीज सेवेंटी फाइव लॉन्च हो गया है, ठीक है, मई महीने में हुआ था ये लॉन्च। और क्योंकि नया पार्लियामेंट बना है ना, इसी की याद में, इसी को एज अ मेमोरी कंट्रीब्यूट किया जा रहा है, ट्रिब्यूट दिया जा रहा है rupees seventy five as a coin. Rupees seventy five, ministry of finance ने अभी हाल में रुपीज सेवेंटी फाइव का कॉइन निकाला इंडिया के न्यू पार्लियामेंट के बनने पे। ये जो नया कॉइन है सेवेंटी फाइव रुपीज का, इसमें एक लायन कैपिटल है, साथ में सत्यमेव जयते लिखा हुआ है, भारत लिखा हुआ है, इंडिया लिखा हुआ है, ठीक है। और इस पूरे जो लॉन्च किया गया है वो क्यों किया गया है, क्योंकि नया पार्लियामेंट बन रहा है। International news देख लेते हैं, एक्सरसाइजेस देख लेते हैं। कॉर्पोरेट एक्सरसाइज इंडिया और थाईलैंड के बीच में हुआ। समुद्र शक्ति एक्सरसाइज इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में हुआ। दोनों ही नेवल एक्सरसाइज है, काफी इंपॉर्टेंट है, तो याद रखें। कॉर्पोरेट एक्सरसाइज इंडिया और थाईलैंड, वही समुद्र शक्ति एक्सरसाइज इंडिया और इंडोनेशिया, और इंडोनेशिया में बताम में ये एक्सरसाइज किया गया है, ठीक है। कभी-कभी सवाल ये भी आ जाता है, ठीक है। दोनों ही नेवल एक्सरसाइज है। फोर्टी सेकेंड आसियान समिट 2023 हुआ इंडोनेशिया में, और आसियान जो है वो 10 कंट्री का ग्रुप है, जिसमें आएंगे Brunei, Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam, ठीक है। साइक्लोन मोका काफी न्यूज में था, कहाँ आया था? बे ऑफ बंगाल में आया था। भारी नुकसान हुआ इंडिया और म्यांमार में। म्यांमार में लोगों को बचाने के लिए ऑपरेशन करुणा स्टार्ट किया गया ताकि लोगों को बचाया जाए, इंडियंस को बचाया जाए। साइक्लोन मोका का नाम दिया गया यमन के द्वारा, और ये जो साइक्लोन था उसका स्पीड 160 किलोमीटर पर आवर था।
खैबर सैटेलाइट जो है वो ईरान के द्वारा टेस्ट किया गया। ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है और इसका जो रेंज है वो medium range precision precision guided missile है ये। Next satellite South Korea ने लॉन्च किया है और ये जो सैटेलाइट है वो एक्चुअली अर्थ के ऑर्बिट के पास है, ठीक है। तो अर्थ ऑर्बिट को ऑब्जर्व करने के लिए ये सैटेलाइट लॉन्च किया गया है जिसका नाम है NextSat two satellite. Third Quad summit हुआ हिरोशिमा जापान में, जहाँ पे हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के prime minister Anthony Albanese, Fumio Kishida जो कि जापान के प्राइम मिनिस्टर है और प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका यानी कि जोसेफ बिडेन वहाँ पे जाकर पार्टिसिपेट किए। ये जो थर्ड क्वाड समिट था वो काफ़ी इम्पोर्टेंट था। क्यों? क्योंकि यहाँ से इस समिट में इंडो पैसिफिक लीडर्स मिले और इंडो पैसिफिक रीजन को स्ट्रॉन्ग करने की बात रखी, साथ में क्लीन एनर्जी, ठीक है, साथ में क्लीन एनर्जी की भी बात की गई है। उसके अलावा क्वाड इंफ्रास्ट्रक्चर फेलोशिप प्रोग्राम की बात की गई है। तो इस तरह से इस पूरे प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया गया। कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप लिए गए, इंडो पैसिफिक रीजन को स्ट्रॉन्ग बनाना है, क्लीन एनर्जी पे फोकस होना है और जो क्वाड ग्रुप है ना वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर भी डेवलप करना है। Report and indices, May month का कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट देख लेते हैं। World press freedom index reporter without border के द्वारा रिलीज किया गया, जहां पे इंडिया की रैंकिंग 161 है आउट ऑफ 180। अगर हम बात करते हैं इंडिया की रैंकिंग कैसी रही तो थोड़ा खराब रहा। पिछले साल हमारी रैंकिंग इससे बेटर थी। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में ये बताया जाता है कि जो रिपोर्टर्स हैं वो कितने फ्री हैं, ये जो प्रेस है वो कितना फ्री है। इसमें अगर हम टॉप की बात करें तो वो है नॉर्वे, आयरलैंड, डेनमार्क और स्वीडन। और अगर हम लास्ट थ्री की बात करते हैं तो वो है नॉर्थ कोरिया, चाइना, वियतनाम। इसमें पांच इंडिकेटर कौन-कौन से हैं? Political, economic, legal framework, socio culture and safety, यानी सोशियो कल्चर सेफ्टी। ये पांच इंडिकेटर के बेसिस पे world press freedom index release किया गया। अब आपके मन में सवाल होगा कि इंडिया की रैंकिंग 161 क्यों आई? तो सोचिए, आप सोच सकते हैं। नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन सर्वे, देखिए इंडिया में भी इनोवेशन हो रहा है और बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जो इस पे काम कर रहे हैं। ये जो रिपोर्ट है वो निकाला गया साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट के द्वारा और इस रिपोर्ट में बताया गया innovation, specially manufacturing innovation survey में टॉप पे है कर्नाटका, तेलंगाना और तमिलनाडु। और अगर हम बॉटम की बात करते हैं तो वो है आसाम और फिर बिहार। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है टॉप कौन है, कर्नाटका, और बॉटम कौन है, Assam. Top country producing pre term baby. देखिए आजकल प्री टर्म बेबी बहुत कॉमन हो गया है। इस रिपोर्ट के अनुसार 10 बेबी में से एक बेबी जो है वो प्री टर्म है, यानी कि प्री बर्थ है। बर्थ उनको नाइन्थ मंथ में होना है, लेकिन वो सेवेंथ मंथ या एट्थ मंथ में ही बर्थ हो गया उनका, तो उसे कहते हैं प्री टर्म बेबी। WHO और यूनिसेफ ने ये रिपोर्ट निकाली, तो ये रिपोर्ट इंपॉर्टेंट है। और इस रिपोर्ट में उसने कहा कि 10 बच्चे में से एक बच्चा जो है वो प्री टर्म बेबी है और इसे साइलेंट इमरजेंसी घोषित किया। अगर हम इस पूरे रिपोर्ट को देखते हैं तो 45% जो है ना वो इंडिया में केसेस है, यानी सबसे ज्यादा इंडिया में केसेस है प्री टर्म बेबी का। उसके बाद पाकिस्तान में है, फिर नाइजीरिया में है, फिर चाइना में है और इथोपिया में है। 13.4 बिलियन बेबी बॉर्न होती है हर साल। ठीक है, ये जो बॉर्न हुई है वो सारे क्या है, प्री टर्म बेबी है, यानी कि जब उनका बर्थ होना था उससे पहले इनका जन्म हो गया है, प्री बर्थ बेबी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मोस्ट इनोवेटिव फर्म 2023 कौन है, तो वो है एप्पल। जी हाँ, एप्पल को घोषित किया गया है मोस्ट इनोवेटिव फर्म 2023। और ये जो पूरा रिपोर्ट है वो रिलीज किया गया बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप के द्वारा। टाटा ग्रुप जो है वो इंडिया की कंपनी है जो कि टॉप 20 में आई है, यानी कि टॉप 10 में कोई भी इंडियन कंपनी नहीं आई है, टॉप 20 में आई है वो भी Tata group. Most innovative firm 2023। Sport news देख लेते हैं। आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2023 जो कि हुआ कहाँ, बाकू अजरबैजान में, बाकू अजरबैजान में हुआ और इंडिया जो है इसमें मेडल टेली में सेकंड रैंक हासिल करता है और इंडिया को टोटल 4 मेडल मिलता है। अगर हम गोल्ड मेडल की बात करते हैं तो ये दिया गया सरबजोत सिंह और दिव्या टीएस को। और ये जो गेम था वो मिक्स टीम गेम था जिसमें दोनों को ही जीतने पे गोल्ड मेडल मिला इंडिया को। ये 10 metre air pistol mix term team था। अगर हम बात करते हैं सिल्वर मेडल की तो ये मिला हृदय हजारिका के द्वारा और सिल्वर मेडल वीमेन में Nancy Malhotra, bronze medal women में रिदम सेंगवान के द्वारा। ठीक है, तो चार मेडल हम लोगों ने जीता आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2023। ये इंटरनेशनल शूटिंग फेडरेशन ग्रुप है जो कि कंडक्ट करवाता है हर साल वर्ल्ड कप, और इस वर्ल्ड कप में इंडिया की रैंकिंग सेकंड है, अच्छी रैंकिंग है। क्रिकेट के बाद, बाद कुछ अच्छा हुआ है तो वो है आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2023। बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में यूएई आगे आता है और बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में यूएई में ऑर्गेनाइज किया गया, जहां पे इंडिया के मेंस डबल टाइटल जीते गए चित-, चिराग शेट्टी और सत्विक राज के द्वारा। बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप जो कि हुआ यूएई में और इसमें मेंस डबल टाइटल जीता गया चिराग शेट्टी और सत्विक सिराज के द्वारा। ये कहाँ हुआ ये गेम? तो यूएई में हुआ। किसमें जीता? बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में इंडिया के चिराग शेट्टी और सत्विक सिराज ने जीता है ये ताज। आगे बढ़ते हैं, गोल्डन ग्लोब रेस। यहाँ क्या आपका मन करता है पूरी दुनिया घूमने का? बिल्कुल ऐसा ही मन कर रहा था अभिलाष टॉमी के द्वारा, और ये एक रिटायर्ड नेवल ऑफिसर हैं जिन्होंने पूरे ग्लोब को घूमा। जी हाँ, पूरे वर्ल्ड को घूमा और इसलिए इनको ये टाइटल दिया गया है global globe golden globe race. Fourteenth Doha diamond league जीता गया है Olympic champion javelin thrower Neeraj Chopra के द्वारा। तो बहुत ही बड़ी बात है, डायमंड लीग जीत लिया गया है और ये पहले इंडियन हैं जिन्होंने ये ताज जीता। Laureus sportsman of the year 2023, Laureus sportsman 2023 चुना गया है। कौन है ये? लियोन मेसी। जी हाँ, अर्जेंटीना के footballer. Laureus sport woman of the year दिया गया एन फ्रेजर पियर्स को। ये जमाइकन एथलीट हैं और इनको जीत दिया गया है। इनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही। Laureus sport women of the year 2023 Ann Fraser Pearce. अगर हम बात करते हैं world team of the year तो वो दिया गया है अर्जेंटीना के मेंस फुटबॉल टीम को। जी हाँ, आखिर इन्होंने फीफा वर्ल्ड कप जीता है। Laureus world breakthrough of the year दिया गया है कार्लोस अल्कारेज जो कि स्पेन के प्लेयर हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। लॉरेस स्पोर्ट हमने देख लिया। आईपीएल 2023, जी हाँ, बहुत ज्यादा न्यूज में था। आईपीएल चेन्नई सुपर किंग ने जीता है गुजरात टाइटन को हराकर।
मोस्ट विनिंग टीम की बात करें तो मुंबई इंडियन और चेन्नई सुपर किंग रहता है, और चेन्नई सुपर किंग तो खैर इस बार भी जीत गया गुजरात टाइटन को हराकर। और फाइनल कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। आईपीएल अवार्ड विनर की बात करते हैं तो देखिए ऑरेंज कैप अवार्ड जीता गया है शुभमन गिल के द्वारा। गुजरात टाइटंस ने ने आ, के जो ओपनर है शुभमन गिल, उनको मिलता है ऑरेंज कैप। ऑरेंज कैप क्यों दिया जाता है, ये सवाल आपके माइंड में आया होगा। तो देखिए सबसे अच्छा रन बनाने वाले को दिया जाता है, क्योंकि इन्होंने कितने रन बनाए हैं तो देखिए इन्होंने 890 रन बनाया है 17 मैचेस में, इसलिए दिया गया है IPL award winner orange cap award Shubman Gill को दिया गया है, ये आपको याद रखना है। आईपीएल अवार्ड विनर में मोहम्मद शमी को दिया गया है पर्पल कैप। और ये सवाल आता है कि पर्पल कैप क्यों दिया जाता है, तो देखिए पर्पल कैप दिया जाता है सबसे ज्यादा विकेट लेने पे, तो इन्होंने 28 विकेट लिया है 16 मैचेस में, इसलिए मोहम्मद शमी को दिया जाता है आईपीएल पर्पल कैप। आगे बढ़ते हैं, अगर कोई डाउट है तो जरूर पूछें। अवार्ड एंड ऑनर देख लेते हैं। तो देखिए गैलेंट्री अवार्ड अभी हाल में श्रीमती द्रौपदी मुर्मू के द्वारा दिया गया, जो कि इंडिया की प्रेसिडेंट है और सुप्रीम कमांडर है आर्म फोर्स की। इन्होंने 8 कीर्ति चक्र और 29 शौर्य चक्र दिया है arm forces, central arm police forces, state और यूनियन टेरिटरी को। 5 of the Kirti Chakra and 5 of the Shaurya Chakra was awarded, ठीक है, पोस्थोमसली, यानी कि जो मर गए हैं उनको दिया गया है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए परमवीर चक्र जो होता है ना, वो सबसे बड़ा चक्र माना जाता है और अभी तक ये 1999 में दिया गया था विक्रम बत्रा को, उसके बाद अभी तक किसी को नहीं मिला है। तो आप ध्यान रखें परमवीर चक्र सबसे हाईएस्ट ऑनर अवार्ड है गैलेंट्री अवार्ड में, और ये मरने के उपरांत ही दिया जाता है। हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड देख लेते हैं तो पहला है परमवीर चक्र, फिर है अशोक चक्र, फिर है महावीर चक्र, फिर है कीर्ति चक्र, फिर है वीर चक्र और फिर है शौर्य चक्र, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा अवार्ड क्या है तो वो है परमवीर चक्र, और शौर्य चक्र जो है वो सबसे नीचे है, ठीक है। तो परमवीर चक्र अभी तक विक्रम बत्रा को दिया गया था 1992 में आई थिंक उनको मिला था ये award, Paramvir Chakra. Man of the century.
मैन ऑफ द सेंचुरी दिया गया है रामकृष्णन पंडित को, पंडित रामकृष्णन जो कि एक सोशल लीडर हैं, इनको शताब्दी पुरुष के भी नाम से जाना जाता है और इसलिए इनको दिया गया है man of the century award. Pulitzer prize जो कि काफी न्यूज में होता है, ये जर्नलिज्म, लिटरेचर और म्यूजिकल कंपोजिशन के लिए दिया जाता है। 2021 के यूपीपीसीएस एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ चुका है, तो ध्यान रखें। पुलित्जर प्राइज जो है वो दिया गया है, ठीक है, न्यूज़पेपर, जर्नलिज्म, लिटरेचर और म्यूजिकल कंपोजिशन के लिए। ये स्टैब्लिश हुआ था 1917 में पुलित्जर प्राइज। बेफ्टा अवार्ड यानी कि British Academy Film Award, 76 British Academy Film Award हुआ अभी हाल में और इसी संदर्भ में अवार्ड दिया गया। अगर हम बेस्ट फिल्म की बात करते हैं तो वो है Power of the Dog, best actor in leading role है विल स्मिथ और बेस्ट एक्ट्रेस है जोना स्कैनियन। मीरा स्याल जो है वो फैफ्टा फेलोशिप अवार्ड जीतती हैं, ये एक इंडियन है मीरा सियाल और इसलिए ये नाम इम्पोर्टेंट हो जाता है आप लोग के लिए, ठीक है, तो याद रखें मीरा सियाल। चलिए देखते हैं Important days मई महीने का Important days. तो सबसे पहले बताना चाहूंगी सेकेंड मई को हम लोगों ने सेलिब्रेट किया World Asthma Day. World Asthma Day जो कि ग्लोबल इनिशिएटिव है डब्ल्यू एच ओ का और ये मनाया जाता है 2002 से। एक्चुअली में ये इनिशिएटिव है गीना का। गीना क्या है? Global Initiative for Asthma Group, जो कि 1998 में बनाया गया था। बाद में डब्ल्यू एच ओ ने इसके साथ कोलैबोरेशन कर लिया था। तो याद रखें वर्ल्ड अस्थमा डे कब मनाते हैं? सेकेंड मई को। और क्यों मनाया जाता है? ताकि अस्थमा जो कि एक बीमारी है इसके बारे में लोगों को अवेयर करवाने के लिए। अगर हम बात करते हैं इस बार का थीम क्या था, तो ये था अस्थमा केयर फॉर ऑल, ठीक है। तो याद रखें वर्ल्ड थैलेसीमिया डे मनाया जाता है 8 मई को और इस बार का थीम था Strengthening education to bridge the thalassemia care gap. जी हाँ, क्या करना है? तो थैलेसीमिया केयर गैप को कम करना है, ठीक है। ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर बीमारी है थैलेसीमिया, जिसमें ब्लड को प्यूरिफाई किया जाता है। वर्ल्ड एथलेटिक्स डे मनाते हैं सात मई को और इस बार का थीम है athletics for all a new beginning. जी हाँ, athletics for all a new beginning. National technology day मनाया जाता है इलेवेंथ मई को और ये डे मनाया जाता है साइंटिस्ट, इंजीनियर और टेक्नोलॉजिस्ट के कंट्रीब्यूशन के लिए। नेशनल टेक्नोलॉजी डे का इस बार का थीम है स्कूल टू स्टार्टअप। बिल्कुल स्कूल से ही स्टार्टअप को इनोवेट किया जाए, स्टार्टअप आइडियाज को लाया जाए। तो नेशनल टेक्नोलॉजी डे का थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है कि आपके अपकमिंग एग्जाम में आए क्वेश्चन। तो देख लेते हैं, school to startup igniting young mind to innovate. जी हाँ, school to startups igniting young mind to innovate. आगे बढ़ते हैं, इंटरनेशनल नर्स डे मनाया गया है बारह मई को। ट्वेल्थ मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल नर्स डे। और ये क्यों मनाया जाता है, ये सवाल आपके माइंड में आया होगा। तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो कि फाउंडर है मॉडर्न नर्सिंग की, उनकी याद में मनाया जाता है बारह मई को इंटरनेशनल नर्स डे। और इस बार का थीम क्या है? Our nurses our future. World thyroid day मनाया गया है पच्चीस मई को, ट्वेंटी फिफ्थ मई को। और थायराइड एक ऐसी बीमारी है जो कि इंडिया में लगभग दस औरतों में से एक, मतलब नौ औरतों को तो ये बीमारी है ही, क्योंकि थायराइड जो है वो बहुत ही तेजी से इंडिया जैसे कंट्री में बढ़ते जा रहा है और एशिया में इसकी संख्या बढ़ चुकी है। अगर हम इस बार की थीम की बात करते हैं, measure your blood pressure accurately, control it, live longer. बिल्कुल ब्लड प्रेशर पे ध्यान दें, क्योंकि ब्लड प्रेशर से रिलेटेड है थायराइड की जो बीमारी है। अच्छा, इससे हमेशा क्वेश्चन आता है कि किस आ, आ, जो ग्लैंड है, किस ग्लैंड से है, तो ये थायराइड ग्लैंड होता है, ठीक है, उससे रिलेटेड है। International day of UN peace keeper दो हज़ार तेईस मनाया गया, ठीक है, ट्वेंटी नाइन्थ मई को। और इस डे को क्या किया गया, तो देखिए इस बार का थीम बहुत अच्छा है, पीस बिगिंस विथ मी। ठीक है, सबसे पहले तो आपको खुद शांत रहना होगा। अगर आप नहीं शांत रहोगे तो कैसे उम्मीद करते हो कि दूसरा शांत रहे। जनरली ऐसा होता है ना कि जब हम झगड़ा करते हैं तो हमें लगता है कि हम लोग गलत नहीं है, बोलने देना चाहिए, बोलते रहना चाहिए, राइट। लेकिन बाद में रियलाइज होता है कि हम लोग शांत रह सकते थे। तो बिल्कुल ऐसा ही है वर्ल्ड पीस डे जो हम लोग बनाते हैं, United Nation peace keepers day, international day जो है ट्वेंटी नाइन्थ मई को बनाया गया। तो बिल्कुल कूल रहें। और इस बार का थीम है peace begins with me.
वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया गया थर्टी फर्स्ट मई को और इस बार का थीम है ग्रो फूड नॉट टोबैको। बिल्कुल फूड को ग्रो करें, टोबैको नहीं। Thanks to watch the video till last. Video में कहीं भी डाउट हो, कोई भी शिकायत हो तो जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में लिख दें। Thank you.